नमस्कार। देश में जब भी एक संजीदा और कर्तव्यनिष्ठ राजनेता की चर्चा चलेगी, उसमें एक नाम स्वर्गीय माधवराव सिंधिया का भी होगा। 1971 से संसदीय राजनीति में इस अपराजेय योद्धा को सिर्फ मौत ही हरा सकी। कीमत वसूल दौर में वे मूल्यों की राजनीति करने वालों में बिरले थे। लालबहादुर शास्त्रीजी की ही तरह रेल दुर्घटना की जिम्मेदारी लेते हुए उन्होंने एक बार मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। आज के नेतागण तो इस्तीफा देना तो दूर, लाशों की ढेर पर खड़े होकर माला-सेल्फी से भी परहेज नहीं करते। सिंधिया जी इतने बड़े नेता होते हुए भी अपने छोटों से न सिर्फ अपना फीडबैक पूछते थे बल्कि उसकी राय को भी महत्व देते थे। इतना संजीदा और यथार्थ के धरातल पर राजनीति करने वाला अब शायद ही कोई मिले। कार्यकर्ता की मोटरसाइकिल पर सवार होकर वो वहां-वहां पहुंचे जहां प्रशासन भी नहीं पहुंच पाया। वे कांग्रेस की राजनीति के ऐसे सूर्य थे जो दोपहर को ही अस्त हो गया। उन्नीस सौ चौरासी का लोकसभा चुनाव उनके जीवन की बड़ी अग्नि परीक्षा थी, जब उनकी मां राजमाता विजयाराजे सिंधिया ने उनके मुकाबले भाजपा के शीर्ष नेता अटल बिहारी वाजपेयी को खड़ा कर दिया था और खुद चुनाव अभियान की बागडोर थामे थी। लेकिन ये चुनाव भी सिंधिया जी ने भारी मतों के अंतर से जीता था। सिंधिया जी ने 1971 का चुनाव जनसंघ की टिकट पर लड़ा। 77 में वे निर्दलीय चुनकर संसद पहुंचे। 80 का चुनाव कांग्रेस से लड़ा। नरसिम्हा राव ने 96 में उनकी टिकट काट दी तो सिंधिया जी ने विकास कांग्रेस बना ली, उसी से लड़े और लोकसभा पहुंचे। वे अपराजेय थे। एक महाराजा आम आदमी को अभीष्ट मानकर ऐसी भी मूल्यपरक राजनीति कर सकता है, वे इसके अद्वितीय उदाहरण थे। विंध्यवासियों को उनका शुक्रगुजार होना चाहिए कि सिंधिया जी की पहल और मॉनिटरिंग के चलते Rewa Satna rail line record समय पर लोकार्पित हो पाई। उन्होंने भूमि पूजन के दिन ही इस परियोजना को पूरा करने की मियाद घोषित कर दी थी। उन्नीस सौ सत्तानवे में जब रीवा भीषण बाढ़ से घिरा हुआ था, तब भी उन्होंने तत्कालीन मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह को बाढ़ की विभीषिका को लेकर लिखा। आज उनकी पुण्यतिथि है। आइए हम सब उन्हें याद करते हुए नमन करें। नमस्कार।